Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, kartiK purnimaA के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टार्टिंग में ही दिखाएंगे कि सोनी जी आती हैं और यहाँ पे देख रही होती हैं कि सारे लोग जो हैं एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं, पर वो इंतज़ार कर रही होती हैं अपने बच्चों का। तभी उन्हें सुमृत आता हुआ दिखाई देता है सनाया के साथ। बबली कहती है, ये क्या भाई भाभी, ये सुमित कै सुमृत कैसे आ रहा है सनाया के साथ रंग खेल के? पहला रंग तो आप लगाती हैं अपने बच्चों के, क्योंकि कार्तिक तो होता नहीं है। तो वो सोचती हैं कि सुमृत, लेकिन जब ये देखती हैं कि वो सनाया के साथ रंग लगा के आ रहा है तो उन्हें बुरा लगता है मन ही मन में कि इसने तो पहले से ही रंग लगा रखा है, जबकि वो लगाती हैं। तो बबली कहती है, देखा भाभी, ये बिल्कुल बदल गया है। तभी वो आता है और अपने डैड के रंग गले लगता है, कहता है कि हैप्पी होली डैड। तभी सोनी जी कहती हैं, सुमृत क्या हुआ तुम्हें? तो कहता है कुछ नहीं। तो कहती हैं अच्छा लगता है कि तुम्हारे लिए भी स्पेशल कौन हो गया है, हाँ अब सब दिखाई दे रहा है। तुम्हें पता है हमेशा से सबसे पहले रंग मेरे बच्चे मुझे लगाते थे और मैं अपने बच्चों को, और आज तो तुमने सब ट्रेंड ही चेंज कर दिया सब कुछ। हाँ तुमने सनाया के रंग में ही तुम रंग गए पूरी तरीके से। तो ये तुमने क्या, तुम्हें ये भी नहीं पता चला कि तुम्हारी मॉम भी तुम्हारे लिए कुछ है। आज तुम्हारी मॉम तुम्हारे लिए कोई इम्पोर्टेंट नहीं रखती है, सब कुछ सनाया हो गई है, इसीलिए तुमने, तुम्हें पता है अगर कार्तिक होता ना तो ऐसा नहीं होता, वो सबसे पहले मुझसे रंग लगवाता है और मेरे लगाता है। तुम कहते हो ना कि मैं उसे क्यों इतना मानती हूँ, इसीलिए मानती हूँ क्योंकि तुम कुछ समझते ही नहीं हो, तुम सिर्फ खुद से मतलब रखते हो। तभी वो कहते हैं कि, कहता हूँ मॉम ये बात है, मैंने आपके पहले रंग नहीं लगाया, मैं भूल गया मॉम, I am sorry. Sanaya सोचती है कि सब मेरी वजह से हो रहा है। तो उसके डैड कहते हैं अरे कुछ नहीं, ये मुझ पे गया है, मैं भी तो ऐसा ही था, किसी की नहीं सुनता था, अपनी मनमानी करता था, और सबसे पहले याद है मैंने तुम्हें कैसे रंग लगाया था। तो सोनी जी सोचने लगती हैं। तो इनके डैड कहते हैं सुमृत के कि बस और कोई बात नहीं है, बस मीत मुझ पे ही चला गया इसीलिए उसने रंग लगा दिया। फिर नई नई बीबी के रंग लगाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो सुमृत कहता है हाँ डैड ये बात तो आप सही कह रहे हैं, नई नई बीबी के रंग लगाने का तो मज़ा ही कुछ और होता है। तो तभी वो उसके डैड जो है सुमृत को इशारा करते हैं कि जाओ तुम अपनी मम्मी को मना लो। तो अभी तो सनाया भी सोच रही होती है कि ये सोनी जी नाराज़ हो गई, क्योंकि उनके नाराज़ होने से सब बात बिगड़ जाती है। सनाया को अच्छे से पता है कि कब उनका मूड ऑफ हो जाता है, पता नहीं चलता है। इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे जो है पूर्णिमा खड़ी होती है, तुरंत कार्तिक उसके रंग ढेर सारा लगा देता है, फिर भागने लगता है इधर से उधर। ये लोग एक दूसरे के खूब रंग लगाती हैं। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं कि सोनी जी जो है, वो यही सब कह रही होती हैं कि कार्तिक कितना अच्छा है और उसके डैड कह रहे होते हैं कि मुझ पे गया है। तो सोनी जी सोचने लगती है तभी फिर का जो सुमृत होता है ना, वो अपनी माँ को मनाने के लिए उनके ना गले से लग जाता है और कहता है, सॉरी माँ, मुझसे गलती हो गई तो चलिए अब मैं आपके रंग लगा देता हूँ। फिर वो जो है अपनी माँ के रंग लगाता है। सनाया तो बहुत बुरी सोच में पड़ी हुई होती है क्योंकि वो सोनी जी को अच्छे से जानती है, उनका मूड किस तरीके से ऑफ़ होता है। लेकिन सुमृत अपनी माँ को कहता है, सॉरी माँ, मान जाइए ना। तो सोनी जी मान जाती हैं, कहती चलो कोई बात नहीं। फिर वो एक दूसरे को रंग लगाते हैं। सुमृत अपनी माँ के रंग लगाता है और और उनकी माँ उनके रंग लगाती है सुमृत के और हैप्पी होली करते। फिर वो सोनी जी सनाया के भी रंग लगाती हैं और कहती हैं, हैप्पी होली सनाया। सनाया से कहती हैं, ये बताओ तुम अकेले आई हो? हाँ, और बाकी लोग कहाँ हैं? तो कहती वो सुमृत आया था तो इसी वजह से मैं जल्दी चली आई। और तभी फिर दिखाते हैं कि इधर बीना जी और उनकी बेबे भी आने लगती हैं। इधर सनाया बताती है कि वो सुमृत आया तो इस वजह से मैं रुक नहीं पाई, इसीलिए उसके साथ में चली आई थी। आंटी जी आप फ़िक्र मत कीजिए, बाकी सब लोग भी आ जाएंगे। तो कहती हैं ठीक है। फिर तो दिखाते हैं कि यहाँ पे लोग एक दूसरे को रंग लगा रहे होते हैं, होली चल रही होती है, सब एक दूसरे को रंग वगैरह लगा रहे होते हैं। कार्तिक ने पूर्णिमा को लगाता है, पूर्णिमा भी उसकी लगाती है। लोग खूब होली खेलते हैं और यहाँ पर बीना जी और बेबे आ जाती हैं तो यहाँ पे वो एक रंग लगाती हैं सनाया के और सुमृत के, इन दोनों के। बीना जी जो होती हैं वो भी काफ़ी खुश होती हैं। तभी बेबे कहती हैं काफ़ी बढ़िया इंतज़ाम किया है आपने। और जो कार्तिक के डैड होते हैं वो पूछते हैं क्या हुआ कुलदीप भाई सब वो बीजी नहीं आई? तो कहती है बीना जी कि इनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी इसलिए वो लोग नहीं आए हैं। तो उन्हें लगता है कि शायद इन लोगों को कुछ डाउट हो रहा है कि कहीं नाराज़ तो नहीं। तो कहती है उन्होंने होली कहा, हैप्पी होली कहा है। तो कहते हैं अच्छा अच्छा ठीक है। और उसके बाद दिखाते हैं कि यहाँ पे सोनी जी जो हैं अपनी फेवरेट कोई ड्रिंक पी रही होती हैं। बेबे दूर से देखती हैं, सोचती हैं कि बड़े लोगों की ड्रिंक है, ज़रूर कुछ तो अच्छी ही होगी ना। वो सोचती हैं ये क्या है। तभी बीना जी से कहती है कि मैं वो पीऊँगी जाके जो सोनी जी पी रही हैं, काफ़ी अच्छी दिख रही है। तो उस बीना जी मना करती नहीं बेबे ये सब कुछ नहीं करना। तभी एक लोग बीना जी से मिलने आ जाती हैं। अब उतने में बेबे जो है वहाँ से निकल आती हैं, इधर आती हैं, कहते हैं मुझे ज़्यादा इस बारे में पता तो नहीं है कि कौन सी अच्छी है कौन सी बुरी। मुझे जो सोनी जी अभी बुलबुले वाली पी रही थी, मुझे वो बुलबुले वाली पीनी है, मुझे वो दे दीजिए। तो वो कहते हैं अच्छा, तो वो दे देते हैं। हैं और इधर ये लोग बातें कर रहे होते हैं, शनाया, बबली जी और सोनी जी आपस में। और इधर बीना जी भी वो कोई लेडीज़ बात कर रही थी, वो बात कर रही थी, लेकिन ध्यान सारा है बेबे पे ही होता है, क्योंकि बेबे जो है वो कुछ ड्रिंक पी रही होती है तो सोचती पता नहीं क्या पी रही हैं ये।
वो आने की कोशिश कर रही होती पर आ नहीं पाती हैं। फिर ये देखती हैं कि आगे काफ़ी मिठाई वगैरह रखी है खाने के लिए, तो वो सोचती हैं कि चलो ये भी खा लेते हैं। तो वो आगे आके वो भी खाने लगती हैं, बड़ी खुश हो जाती हैं। लेकिन वो जो जिन कटोरियों में वो मिठाई रखी हुई होती है ना, वो सारी चीज़ें जो सामान होता है वो देख के इतना ललचा जाती है, मतलब इतना उनको अच्छा लगता है कि वो कुछ सामान जो है देख के सोचते हैं बड़े लोगों के हैं, वाह भाई वाह कितना बढ़िया सब कुछ कर रखा है, ये तो बहुत बढ़िया हो गया। तभी वो कुछ सामान उठा के अपने बैग में रख लेती हैं उसी में से, हम्म, तो बैग में भी भर लेती हैं। अभी दूर से बीना जी देख रही होती हैं कि बेबे ये क्या कर रही है वहाँ पे। तभी फिर बीना जी ये जैसे ही वो, वो लेडी जाती हैं तुरंत और कहती कहती बेबी चलो यहाँ से, क्या कर रही हो? कहती अरे कुछ नहीं यार, मुझे तू क्या कर रही है, रो क्यों रही है? पर वो ज़बरदस्ती खींच के ले जाती है, कहती बेबी मान क्यों नहीं रही हो? हाँ तो कहती अरे देखना यहाँ पे होली की होली हो गई, शॉपिंग की शॉपिंग हो गई। तो कहती क्या मतलब है, हाँ तो पता है ना कि यहाँ पे हम लोग कहाँ हैं? तो बोली हाँ मुझे तुझसे ज़्यादा दिमाग है, मैं तेरी माँ हूँ। कहती माँ दिमाग है तो यूज़ करो ना, हाँ सनाया के ससुराल में खड़ी हो और ये सब, हाँ, शांति से रहो ना, क्यों कर रही हैं आप ये सब? पर बेबे तो सुनने वाली नहीं होती। कहती वो तभी एक वेटर से कहती वो जो बुलबुले वाली है ना वो मुझे ला के दो, एक नहीं दो दो ला के देना मुझे पीनी, वो तो बड़ी बढ़िया है। हाँ बस बीना जी बराबर मना कर रही होती हैं, मगर बेबे नहीं मानती हैं। फिर वो ज़बरदस्ती उससे मंगाती हैं <clears throat> तो वो ला के दे देते हैं। उनके पास से भी क्या जा रहा होता है, वो दे देते हैं। ये फिर से उसको पीती हैं तो बीना जी की छीना झपटी होने लगती है। बीना जी कहती हैं ये क्या है बेबी आप क्या कर रही हो? हाँ इन दोनों की छीना झपटी में जो ग्लास होता है ना बेबे के हाथ में, वो उनसे छूट के गिरता जाके है ज़मीन में। तो सारे लोग एकदम से देखने लगते हैं कि ये क्या, और ये भी जो है फिर लड़खड़ाती हुई बीना जी जो है एकदम से ये लोग भी गिर जाते हैं, सारा सामान भी गिर जाता है। सोनी जी देखती हैं ये क्या हो रहा है, क्योंकि सोनी जी को सब चीज़ें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। वो देखती हैं ये सब क्या हो रहा है। इधर बीना जी बेबे को रोकने के चक्कर में काफ़ी परेशान हो रहे होते हैं लोग। इधर बबली जी कहती हैं कि हाँ ये क्या, तभी फिर छीना झपटी में जो होता है ना उसके बैग से सारा सामान गिर जाता है और उसमें काफ़ी चीज़ें होती हैं जो उन्होंने रखी हुई होती हैं। सनाया देखती है एकदम हैरान रह जाती है कि ये क्या, <clears throat> क्योंकि ससुराल है ना उसका, तो उस एक तो इतनी बेइज्जती उसे महसूस होती है कि ये क्या है एकदम से। जब सोनी जी देख के हैरान हो जाती हैं, बबली जी कहती हैं भाभी ये क्या है, हाँ अब क्या हो सकता है, ये लोग देख के सोचते हैं। सनाया तो सोचती है अब क्या होगा, क्योंकि उन्होंने देख लिया है ना, सॉरी गाइस मेरी कुछ आवाज़ प्रॉब्लम कर रही है। <clears throat> तो वो सोचती है मैं क्या करूँ, तभी सोच लेती है कुछ, तुरंत जो है जाती है और यहाँ कहती है कि मम्मी आप नानी को संभालो, मैं अभी आती हूँ। तुरंत जाके कहती है सोनी जी से कि आंटी प्लीज़ इन सब चीज़ों के लिए माफ़ कर दीजिए, मैं इन लोगों की इन हरकतों से ना बहुत परेशान आ गई हूँ, एक बार मेरी शादी हो जाने दीजिए, मैं पक्का इन लोगों से कोई मतलब नहीं रखूँगी, ये लोग ना अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं, तो पक्का आप प्लीज़ हम कहती thank God Sanaya तुम इन लोगों के जैसी नहीं हो, तुम बिल्कुल अलग हो। कहती हाँ मैं पक्का मैं इन लोगों से कुछ भी रखूँगी। तो कहती है ठीक है। तभी फिर बेबी आ जाती हैं, कहती चलने के लिए, तो वो कहते हैं कि सनाया समझाती है, तो वो कहती हैं कि सोनी जी की अरे आप यहाँ आई, मैं जानती हूँ कि आप लोगों को इस चीज़ की आदत नहीं है, पर थोड़े बहुत तो आप में भी होगा कि नहीं करना चाहिए इस तरीके से, लेकिन नहीं आपको तो कुछ सुनना नहीं है। तो वो कहती हैं, कुछ बोलती नहीं है बेबे फ़िलहाल, जैसे ही वो संस्कारों की बात करती हैं कि इतने तो संस्कार होंगे ना आप में कि सब नहीं करना चाहिए। कहती है अच्छा संस्कार की बात कर रही हैं आप, वो तो मत ही कीजिए, आपको पता है आपका बेटा कहाँ है, किसके साथ है, हाँ आपको ये तक तो पता नहीं है और आप संस्कारों की बात कर रही हैं, ये बात तो मुझसे बिल्कुल भी मत कीजिए। अब ये सुन के बीना जी सनाया सारे के सारे शॉक्ड हो जाती है, सोनी जी भी शॉक्ड हो जाती हैं कि इनको कैसे पता है कि कार्तिक कहाँ है और किसके साथ है। अब बीना जी सोचती हैं बेबी ने ये क्या बोल दिया, वो कहती चलो यहाँ से चलो, लेकिन सोनी जी को अब शक हो जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और प्लीज़ मेरी वॉइस इग्नोर कीजिएगा।